अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज जो हम एक्सरसाइज करेंगे वो है exercise 2.4। Exercise 2.4 according to the smart syllabus करेंगे। Exercise 2.4 का पहला क्वेश्चन है, find d y over d x by making suitable substitution in the following function define as. अभी जो गिवन फंक्शन उसने दिया हुआ है, हमने उसका डेरिवेटिव फाइंड आउट करना है। D y over d x का मतलब है डेरिवेटिव इस फंक्शन का फाइंड आउट करना है। लेकिन अब उसने मेथड बता दिया कि आपने कौन सा मेथड यूज़ करना है, सूटेबल सब्स्टिट्यूशन। ये मेथड हमने यूज़ करना है। सूटेबल सब्स्टिट्यूशन मेथड जो होता है एक्चुअली नॉर्मल वही फार्मूलाज यूज़ होंगे जो हमने 2.3 में प्रीवियस वीडियोस में आपने देखा है। फार्मूलाज मैंने आपको बताया 2.3 एक्सरसाइज में जो फार्मूला यूज़ हुए सेम वही होना है, लेकिन सिर्फ एक टेक्निक अलग यूज़ होगी। सूटेबल सब्स्टिट्यूशन में चेन रूल यूज़ होता है, ठीक है। वो कैसे होता है, क्या होता है, ये मैं आपको डिटेल से इस क्वेश्चन में समझा देती हूँ, नेक्स्ट में आपको आसान रहेगा, ठीक है। अच्छा जी, जैसे ये पहली बात तो कब कब अप्लाई होता है, या तो अगर वो खुद कह दे एग्जामिनर कि सूटेबल सब्स्टिट्यूशन मेथड लगाएं, ठीक है, या आपके पास, मैं टिप्स बताती जाती हूँ। पहली टिप, अगर आपके पास स्क्वायर रूट के इनसाइड भी स्क्वायर रूट हो, जैसे ये स्क्वायर रूट है ना, इसके इनसाइड भी स्क्वायर रूट हो या उसके अंदर कोई कॉम्प्लिकेटेड टर्म हो, ठीक है, स्क्वायर रूट के अंदर, ठीक है, तो हमने क्या करना है, स्क्वायर रूट के अंदर जो भी टर्म है उसको लेट कर लेना है। ये इसकी पहली टिप आपने याद रखनी है कि जो भी स्क्वायर रूट के इनसाइड टर्म होगी आपके पास, जो भी टर्म होगी इसको हम लेट कर लेंगे, ठीक है, ये चीज़ आपने याद रखनी है। अच्छा जी, तो अब हम क्या करेंगे, जैसे हमारे पास फंक्शन गिवन है तो क्वेश्चन के स्टार्ट में स्क्वायर रूट के इनसाइड जो भी टर्म है उसको हम लेट कर लेंगे, ठीक है। तो हम लेट करेंगे, टी लेट कर लें, जी कर लें, जो भी आपका दिल करे, बट वो वेरिएबल क्वेश्चन में ना यूज़ हो। जो भी टर्म आपके पास स्क्वायर रूट के इनसाइड है उसको हमने लेट कर लिया, ठीक है। अब जब हमने ये लेट कर लिया तो y आपके पास क्या बन जाएगा, y is equals to square root t, और t आपके पास क्या है, ये आपने लेट कर लिया था। पहली चीज़ ये। दूसरी चीज़, जिस टर्म को आपने लेट किया है उसको डेरिवेट ज़रूर करना है। अब ये जो बात मैं आपसे कह रही हूँ ना, ये आपने सेकेंड और थर्ड चैप्टर तक इसको याद रखना है, इंटीग्रेशन में भी और डेरिवेशन में भी, दोनों में, ठीक है, कि जिस टर्म को आपने लेट करना है उसको डेरिवेट भी करना है, ठीक है। तो चलिए अब इसको हम डेरिवेट भी करते हैं। इसको लेट किया था तो हम इसको डिफ्रेंशिएट भी करेंगे, लिखेंगे as t is equals to x plus square root x, इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू एक्स, ठीक है, क्योंकि एक्स हमारे पास इनसाइड वेरिएबल है, ठीक हो गया। तो इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या आ जाएगा, d t over d x is equals to d over d x. पहले मैं आपको क्वेश्चन में प्रॉपर स्टेप बता रही हूँ, अगले में फिर ये आपको आइडिया हो जाएगा कि हम इसको कौन कौन से स्टेप्स को स्किप कर सकते हैं, ठीक हो गया।
तो ये हमारे पास आ जाएगा d t over d x. Inside दोनों टर्म्स पर डेरिवेटिव अप्लाई होगा। एक्स की डेरिवेशन आपके पास वन होती है तो ये आपके पास आ जाएगा वन प्लस एक्स की पावर वन बाई टू है, ठीक है। इस टर्म को हम लिख सकते हैं ना एक्स की पावर वन बाई टू। तो अब हमने इसकी डेरिवेशन करनी है तो पावर फार्मूला अब अप्लाई करेंगे। इसकी पावर वन बाई टू है, ये तो आपको पता ही है ना कि स्क्वायर रूट एक्स को आप लिख सकते हैं एक्स की पावर वन बाई टू। तो जब भी पावर होगी तो पावर फार्मूला, पावर पहले, पावर में से एक minus and without power derivation. Without power derivation किसकी होगी, ये जो भी पावर इसको छोड़ के आप डेरिवेशन लेंगे तो एक्स की डेरिवेशन, ठीक हो गया। तो ये आपके पास बन जाएगा one plus one by two, x की पावर आपके पास माइनस वन बाई टू आ जाएगी और ये टर्म तो वैसे ही आपके पास वन बन जाएगी क्योंकि एक्स की डेरिवेशन आपके पास वन होती है। अच्छा जी, अब ये आ जाएगा one over two square root x, ये आपके पास आ गया d t over d x. ये जिसको हमने लेट किया था उसका डेरिवेशन हमारे पास आ गया। अब आते हैं अपने ओरिजिनल क्वेश्चन की तरफ। हमारा ओरिजिनल ये क्वेश्चन था, ठीक है। हमने y जो भी हमारे पास क्वेश्चन था इसकी डेरिवेशन फाइंड आउट करनी थी। Y हमारे पास स्क्वायर रूट टी आ चुका है क्योंकि हम t को लेट कर चुके हैं और हम उसकी डेरिवेशन भी ले चुके हैं, ठीक है। अब क्वेश्चन की तो डेरिवेशन आपने करनी करनी है, यह आ जाएगा differentiate with respect to t। अब आपने t के रिस्पेक्ट से डिफ्रेंशिएट करना है इसको, क्योंकि t ही आपके पास वेरिएबल के तौर पे यूज हो रहा है। तो ये आ जाएगा आपके पास d y over d t, इस पे लगेगा पावर फार्मूला, पावर पहले, पावर में से एक माइनस, पावर छोड़ के टी की डेरिवेशन, ठीक हो गया। तो अब ये हमारे पास क्या बन जाएगा, again one by two minus one आपके पास आ जाएगा वन बाई टू टी की power minus one by two और टी की derivation with respect to t one ख़त्म हो जाएगी, तो आ जाएगा one over two square root t d y over d t. ये दो डेरिवेशन हमारे पास आ गई। अब अपना ज़रा दोबारा क्वेश्चन देखें तो क्वेश्चन में उसने कहा है find d y over d x, ठीक है। तो हमारे पास कौन सी दो टर्म्स आती हैं, एक तो आता है d y over d t, एक आता है d t over d x. अगर आप दोनों को कंबाइन देखें तो दोनों में आपके पास डी टी एक्स्ट्रा है। हमने इनको कंबाइन करना और एक चेन बनानी है। जैसे चेन नहीं होती, एक कड़ी से आप दूसरी कड़ी को मिला रहे होते हैं और नेक्स्ट वो कड़ी बनती जाती है, मिलती जाती है, सेम इसी तरह, ठीक है। तो जब भी दो डिफरेंट आपके पास डेरिवेटिव हो, दो अलग अलग डेरिवेटिव आपने एक टर्म में लिखना हो तो हम अप्लाई करते हैं चेन रूल, ठीक है। चेन रूल कैसे अप्लाई करेंगे, यहाँ पे आ जाएगा by using Chain rule. Chain rule में जो चीज़ आपको चाहिए होती है आप इस साइड पे लिखते हैं, जैसे आपको d y over d x चाहिए, ठीक है, आपके पास दो ये टर्म्स पड़ी हैं, अब इनको आपने कैसे फिट इन करना है। डी वाई आपको ऊपर चाहिए, ठीक है, न्यूमरेटर में, तो डी वाई ऊपर है, तो ये इसका मतलब है d y over d t into, अब इसको सेट करना है, डी एक्स डिनोमिनेटर में, यहाँ पे ऑलरेडी डिनोमिनेटर में, तो d t over d x. अब ज़रा हम चेक करते हैं क्या ये चेन मिल रही है। करना इसमें कुछ भी नहीं है हमने, अब फर्दर इसको कोई कटिंग नहीं करनी, हमने इन दोनों की सिर्फ वैल्यूज पुट करनी है और उनको आपस में मिलाना है, ठीक है। लेकिन अभी हम चेक कर रहे हैं कि ये बनता क्या है। अगर हम वैसे चेक करें डी टी और डी टी कैंसिल होता है और हमारे पास क्या बचता है, d y over d x, ठीक है। तो इसका मतलब है परफेक्ट चेन हमारी फिट हुई है। अब हम d y over d t की वैल्यू पुट करेंगे तो ये आ जाएगा one over two square root t into d t over d x की करेंगे तो one plus one over two square root x. अब इस मौके पे आप टी की वैल्यू जो है वो भी रिप्लेस कर लें, इसका आप एलसीएम लेना चाह रहे हैं तो आप एलसीएम ले लें, ठीक है। तो यहाँ पे मैं अगर टी की वैल्यू रिप्लेस करूँ तो जो हमने क्वेश्चन में लेट की थी वो थी x plus square root x. इस टर्म का अगर आप एलसीएम लेंगे तो आ जाएगा two square root x plus one over two square root x, और यही हमारा रिक्वायर आंसर है, ठीक है, क्योंकि ये फर्दर सिंप्लीफाई हो नहीं सकता, इसमें कोई भी कैंसिलेशन नहीं है, ये टू और आपस में ये टू और टू मैक्स आप मल्टीप्लाई कर सकते हैं और इसमें आप कुछ भी जो है वो नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये हमारा रिक्वायर आंसर है। अब हम करते हैं इसका नेक्स्ट पार्ट। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर वन का फोर्थ पार्ट है, y is equals to three x square minus two x plus seven whole power six, ठीक है। अब आते हैं जी टिप नंबर टू, कब आप अप्लाई करेंगे सब्स्टिट्यूशन मेथड, क्योंकि अब इस क्वेश्चन में तो उसने कह ही दिया ना आपने अप्लाई करना है, लेकिन अगर ना कहे तो अपनी सूरत के मुताबिक कब कर सकते हैं। जब आपके पास एक अलजेब्रिक एक्सप्रेशन हो और उसकी पावर अलग से हो, जैसे देखिए इसकी भी पावर है, ये भी एक अलजेब्रिक एक्सप्रेशन है, ये इंडिविजुअली फंक्शंस चल रहे हैं, ठीक है, इनकी डेरिवेशन होनी है और इनकी पावर कोई कॉम्प्लिकेटेड हो या स्क्वायर क्यूब इसके अलावा हो जिसका हमें फॉर्मूला एक्सपेंड करना नहीं आता, ठीक है। तो ऐसी सूरत में हम क्या करते हैं, पावर को छोड़ के, ये वही वाली स्क्वायर रूट वाली टर्म का आ गया ना कि पावर को छोड़ के जो भी इनसाइड टर्म है उसको आप लेट कर लें, ठीक है। तो ये आपके पास टिप नंबर टू है, ये आपने याद रखना है। पावर क्यूब से ज़्यादा जब भी होगी तो आपने पावर छोड़ के इनसाइड वाली टर्म को जो है लेट कर लेना है, ठीक है। तो इसमें हम क्या करेंगे, लेट करेंगे t is equals to three x square minus two x plus seven, और फिर जिसको लेट किया उसको डेरिवेट करेंगे तो ये आ जाएगा differentiate with respect to x, तो ये बन जाएगा d t over d x.
अब यहाँ से इनकी डेरिवेशन देखते हैं। थ्री एक्स स्क्वेयर है, जब भी कांस्टेंट वेरिएबल के साथ होगा ना तो कांस्टेंट की डेरिवेशन होगी, कांस्टेंट आराम से पहले बाहर आ गया। अब आप लेंगे एक्स स्क्वेयर की डेरिवेशन। एक्स स्क्वेयर की डेरिवेशन मतलब पावर फार्मूला। तो पावर फार्मूला हमारे पास क्या था, अगर आपको याद हो, ये three point two, sorry, two point three में भी मैंने आपको बताया था, पावर पहले, पावर में से एक माइनस, फिर पावर छोड़ के डेरिवेशन। तो एक्स स्क्वेयर है तो आ जाएगा पावर पहले, पावर में से एक माइनस, ठीक है, माइनस अगेन कांस्टेंट वेरिएबल के साथ है तो कांस्टेंट की डेरिवेशन नहीं होगी। एक्स की derivation with respect to x one होती है, तो ये हमारे पास वन आ जाएगा, और कांस्टेंट अगर अकेला है तो उसकी डेरिवेशन ज़ीरो, ठीक है। तो ये हमारे पास आ जाएगा सिक्स एक्स माइनस टू। अगर आपका दिल कर रहा है तो अभी कोई चीज़ कॉमन लेनी है तो आप कॉमन ले लें, नहीं भी लेंगे तो कोई मसला नहीं है, वो आगे जब चेन रूल अप्लाई करेंगे तो हम कॉमन तब भी ले सकते हैं। ये हमारे पास आ गया d t over d x. अब हमने क्या करना है, अपने ओरिजिनल क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन हमारे पास था y is equals to this term raise to the power six. अब ये टर्म तो हमने टी लेट कर लिए, तो हमारे पास क्या बन जाएगा, y is equals to t power six, ठीक है। तो ये हमारे पास आ जाएगा y is equals to t power six, और इसको लिखेंगे differentiate with respect to t, t के रिस्पेक्ट से हम इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे। जब टी के रिस्पेक्ट से करेंगे तो ये आ जाएगा d y over d t which is equals to power पहले, पावर में से एक माइनस तो सिक्स टी फाइव, तो जब पावर छोड़ के डेरिवेशन लेंगे तो वो d t over d t one हो जाएगी। ये हमारे पास दूसरा डेरिवेटिव आ गया। अब हम लगाएंगे chain rule by using chain rule. तो चेन रूल के लिए हमें क्या चीज़ चाहिए, d y over d x calculate करना है हमने। हमारे पास एक है d y over d t और एक हमारे पास है d t over d x, ठीक है। अच्छा जी, अब मैं आपको ना एक और छोटी सी टिप देती हूँ। आपने ये चीज़ याद रखनी है, एक ही फंक्शन होगा ना जब भी आपके पास, उसके अंदर से आप कोई चीज़ लेट कर रहे हैं ना, तो चेन रूल में ये जो दो आंसर आपके पास आ रहे हैं ना, जैसे एक ये आंसर आया और एक ये आंसर आया, ये सिंपली आपस में मल्टीप्लाई होंगे, ठीक है। ये चीज़ आपने याद रखनी है। तो अब ये सिंपली मल्टीप्लाई होंगे, इसकी वैल्यू पुट करेंगे तो आ जाएगा six t five into six x minus two. T की वैल्यू आप पुट कर दें, इसमें से टू कॉमन आ रहा है, उसको सिक्स से मल्टीप्लाई कर दें तो आपके पास आ जाएगा twelve three x minus one, और टी की वैल्यू पुट करेंगे three x square minus two x plus seven की पावर 5। ठीक है, तो ये हमारे पास हमारा रिक्वायर आंसर है। इससे फर्दर सिंप्लीफाई नहीं हो रहा, वरना इजीली जो सिंप्लीफाई होता है, कोई कॉम्प्लिकेटेड डेरिवेशन में हमने सिंप्लीफिकेशन नहीं करनी होती अनटिल अनलेस वो हमें कोई रिक्वायर आंसर बता दे कि ये रिक्रिएट करें, तो वो तब आप करेंगे कॉम्प्लिकेटेड सी सिंप्लीफिकेशन। अदरवाइज आपने जितनी पॉसिबल सिंप्लीफिकेशन होती है उसके बाद ये हमारा रिक्वायर आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब करते हैं हम इसका नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर 2 है। क्वेश्चन नंबर 2 के according to the smart syllabus जो क्वेश्चन हमने करने हैं वो 3 क्वेश्चन हैं, दो आपके सामने लिखे हुए हैं। क्वेश्चन की स्टेटमेंट है find d y over d x if. अब आपके पास उस टाइप के क्वेश्चन आएंगे जिसमें एक्स और वाई आपस में क्वेश्चन का पार्ट ही हो। ठीक है, मतलब जैसे ये देखें एक्स और वाई आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं या एक्स और वाई जो है वो टर्म्स की फॉर्म में है, वाई की इंडिविजुअली कोई वैल्यू नहीं है। अभी प्रीवियस जितने आपने क्वेश्चन किए वो आपके पास वाई इज इक्वल्स टू था। ठीक है, ऐसे क्वेश्चंस में हम ट्राई नहीं करेंगे कि वाई की वैल्यू निकालें, हम डायरेक्ट डेरिवेशन करेंगे। ठीक है, और हम उसमें से d y over d x की वैल्यू निकालने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन आप देखें जो हमारे पास गिवन है, हम इसको डायरेक्ट डेरिवेट करेंगे, differentiate with respect to x. अब हमें ये कैसे पता चला कि हमने एक्स के रिस्पेक्ट से डेरिवेट करना है, क्योंकि आप देखें तो क्वेश्चन में उसने डिनोमिनेटर में क्या लिखा हुआ है, d y over d x. जो डिनोमिनेटर में आपके पास लिखा होता है ना, ये d y over d x में जो वेरिएबल डिनोमिनेटर में होता है उसके रिस्पेक्ट से आप डेरिवेट करते हैं और वो हमेशा आपको बताता है। ठीक है, अच्छा जी, ये आ गया differentiate with respect to x. तो आपके पास ये बोथ साइड पे हर टर्म के साथ हम अब इसको स्टेप बाय स्टेप लेके चलेंगे। Is equals to d over d x zero, both side पे डिफ्रेंशिएट। अब हर टर्म के साथ अलग अलग आप डिफ्रेंशिएट करेंगे, तो डी ओवर डी एक्स आपके पास थ्री एक्स के साथ, d over d x four y के साथ, d over d x seven के साथ, और कांस्टेंट उसकी डेरिवेशन ज़ीरो। ठीक हो गया। अब कांस्टेंट जब वेरिएबल के साथ होगा उसकी तो डेरिवेशन नहीं होगी, ये आ जाएगा d x over d x plus four d y over d x और कांस्टेंट की डेरिवेशन ज़ीरो, ख़त्म हो गया। अब डी एक्स और डी एक्स कैंसिल हो जाएंगे, ये बच जाएगा three plus four d y over d x is equals to zero. अब आपको किसकी वैल्यू चाहिए, आपको चाहिए d y over d x की वैल्यू। तो d y over d x इस साइड पे रहने दें, बाकी टर्म्स को हम दूसरी साइड पे मूव करवाते हैं। तो ये आ जाएगा d y over d x is equals to three दूसरी साइड पे जाके माइनस का हो जाएगा, फोर यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है, दूसरी साइड पे जाके डिवाइड हो जाएगा। तो ये हमारे पास आ गया d y over d x का answer minus three by four. अब हम करते हैं इसका दूसरा पार्ट जो समहाउ ये थोड़ा सा ट्रिकी हो जाएगा आपके लिए, क्योंकि इसमें एक्स और वाई दोनों ही वेरिएबल हैं और दोनों ही मल्टीप्लाई हो रहे हैं, तो इसकी डेरिवेशन कैसे करनी है देखते हैं। अच्छा जी, अब इसको क्या करेंगे, सेम उसी मेथड के साथ जो मैंने अभी आपको बताया, इसको हम लिखेंगे differentiate with respect to x. Again x के हिसाब से, क्योंकि हमें d y over d x calculate करना है, तो हम बोथ साइड पे डी ओवर डी एक्स लेंगे, दोनों टर्म्स के साथ आएगा तो ये आ जाएगा d over d x y square is equals to d over d x into two. ठीक है, ये आ गया। यहाँ पे तो कांस्टेंट की डेरिवेशन ज़ीरो हो जाएगी। अब ये हमारे पास एक्स और वाई दोनों ही वेरिएबल हैं, ठीक है, तो दो वेरिएबल जब मल्टीप्लाई हो रहे होंगे, दो टर्म्स दो वेरिएबल, तो उनका डॉट प्रोडक्ट फार्मूला होगा। डॉट प्रोडक्ट फार्मूला भी मैंने आपको पहले बता चुकी हूँ प्रीवियस वीडियोस में, लेकिन मैं आपको फिर रिपीट कर देती हूँ कि अगर आपके पास डी ओवर डी एक्स दो टर्म्स हैं, वो मल्टीप्लाई हो रही हैं, आपने इनका डेरिवेटिव कैलकुलेट करना है, तो first term as it is, second की डेरिवेशन प्लस जिसकी डेरिवेशन ली है वो टर्म एज इट इज़ और पहले वाले की डेरिवेशन। ठीक है, तो हमने इस तरह से इसको लेके चलना है। तो अब हम क्या करेंगे, सेम इसी तरह इसकी भी डेरिवेशन लेंगे, एक्स एज इट इज़, इसमें एक्स और वाई दो टर्म्स है ना, x as it is, y की derivation plus y as it is, x की डेरिवेशन, ठीक हो गया, plus y square, again power formula, power पहले, पावर में से एक माइनस, पावर छोड़ के डेरिवेशन। नो सी, इसीलिए ये आपको मैंने बताया था कि फॉर्मूले में जो बुक में या आपको कहीं भी मिलेगा फॉर्मूला, उसमें ये चीज़ नहीं बताई जाती, लेकिन आपने ये चीज़ याद रखनी है कि पावर छोड़ के डेरिवेशन ज़रूर लेनी है। अब अगर आपने यहाँ पे ना ली होती तो क्वेश्चन आपके पास चेंज हो जाता, आंसर चेंज हो जाता, गलत आंसर आता। ठीक है, तो ये चीज़ आपने याद रखनी है कि पावर फॉर्मूले में ये पावर छोड़ के क्वेश्चन की डेरिवेशन। ठीक है, अच्छा जी, अब कांस्टेंट की डेरिवेशन आपके पास क्या हो जाएगी, ज़ीरो, टू की डेरिवेशन ज़ीरो, ये आपके पास आ जाएगा x d y over d x plus y d x over d x की डेरिवेशन, ये दोनों ख़त्म हो जाएंगे, वन आ जाएगा ये, ये आपके पास आ जाएगा two y d y over d x is equals to zero. अब आपको चाहिए d y over d x की वैल्यू, उसी की चाहिए, और वो दो टर्म्स में, एक इस टर्म में भी और एक इस टर्म में भी, दोनों में से हम कॉमन ले लेंगे। वाई हमें नहीं चाहिए तो वाई को उठा के दूसरी साइड पे ले जाएंगे। ठीक है, वाई को दूसरी साइड पे ले गए तो वो क्या बन गया, माइनस वाई। इन दोनों टर्म्स में से d y over d x common है तो इसको हम कॉमन ले लेते हैं, हमारे पास आ जाएगा x plus two y, d y over d x इस साइड पे रहने दें, इस टर्म को उठा के दूसरी तरफ ले जाएं तो x प्लस टू वाई, ये हमारे पास रिक्वायर आंसर आ गया। ठीक हो गया। अब हम करते हैं इसका नेक्स्ट पार्ट। Question number 2 का नेक्स्ट पार्ट हमारे पास थर्ड पार्ट है, which is x square minus four x y minus five y is equals to zero. इसको भी हमने सेम डेरिवेट, डेरिवेट करना है और इसी तरह d y by d x की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। तो सबसे पहले हम लिखेंगे differentiate with respect to x, ठीक है, क्योंकि हमने d y by d x calculate करना है इसलिए एक्स के रिस्पेक्ट से डेरिवेट करेंगे। और ईच एंड एवरी टर्म, हर टर्म की डेरिवेशन होगी अलग अलग। चूँकि 4 जो है वो दो वेरिएबल्स के साथ है तो इसकी तो डेरिवेशन नहीं होगी, ये अलग पहले ही निकल आएगा। और एक्स और वाई की अभी प्रीवियस क्वेश्चन में आपने डेरिवेशन ली है वो एग्जैक्टली ऐसे ही आएगी। माइनस फाइव है तो ये वाई की derivation d y over d x is equals to zero आ जाएगी। ठीक हो गया। अच्छा जी, एक्स स्क्वायर है तो पावर फार्मूला, तो ये आपके पास आ जाएगा पावर पहले, पावर में से एक माइनस पावर। अब आप कहेंगे कि इसमें पावर छोड़ के डेरिवेशन क्यों नहीं ली, तो अगर इसमें हम पावर छोड़ के डेरिवेशन लें तो d x over d x आ जाता है। ठीक है, तो नेक्स्ट हमारे पास है ये माइनस फोर, ये माइनस आ जाएगा। ठीक है, अब ये एक्स और वाई की डेरिवेशन सेम वैसे ही जैसे अभी प्रीवियस क्वेश्चन में लिए, x as it is, y की derivation plus y as it is और एक्स की derivation minus five d y over d x is equals to zero. अच्छा जी, अब ये डी एक्स और डी एक्स कैंसिल हो जाएंगे, two x minus minus four inside multiply होगा तो ये साइन चेंज हो जाएंगे, minus four x d y over d x minus four y, d x और डी एक्स कैंसिल हो जाएगा, minus five d y over d x is equals to zero. ठीक हो गया। अब d y over d x इस टर्म में और इस टर्म में, इन दोनों टर्म्स को इस साइड पे रहने देते हैं और बाकी की टर्म्स उठा के दूसरी साइड पे ले जाते हैं। ठीक है, तो बाकी की टर्म टू एक्स है माइनस फोर वाई, तो माइनस फोर वाई दूसरी साइड पे आके प्लस फोर वाई और टू एक्स हो जाएगा माइनस टू एक्स। और इस साइड पे जो हमारे पास टर्म बचेंगी वो बचेंगी minus four x d y over d x minus five d y over d x. अब देखिए इन दोनों टर्म्स में d y over d x common है तो आप कॉमन ले लें, ये बन जाएगा d y over d x minus four x minus five four y minus two x. ठीक है, d y over d x इस साइड पे रहने दें और बाकी दूसरी साइड पे डिवाइड कर दें।
ये हमारे पास डेरिवेशन आ गई, रिक्वायर्ड डेरिवेशन। अब करते हैं इसका नेक्स्ट पार्ट। नेक्स्ट हमारे पास थोड़ा लिटिल बिट आपको लगेगा थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड सा, मगर आसान है, इतना मुश्किल नहीं है। अगेन आपके पास कुछ टर्म्स हैं जिसमें स्क्वायर रूट की टर्म्स भी इन्वॉल्व हैं और हमने d y over d x ही कैलकुलेट करना है। तो मेथड हमारा सेम रहेगा, हम लिखेंगे differentiate with respect to x. एक काम कर देंगे कि दोनों को इक्वालिटी की दूसरी साइड पे ले जाएंगे, ये ठीक है, x square root one plus y is equals to minus y square root one plus x, ठीक है। इसको इक्वालिटी की दोनों साइड्स पे अलग अलग कर लेंगे। अगर ना भी करें तो कोई इशू नहीं है, लेकिन जस्ट फॉर सिंप्लिसिटी और इसका कोई मकसद नहीं है, ठीक है। तो जब आप डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये आपके पास आ जाएगा डी ओवर डी एक्स, एक साइड पे टर्म आ जाएगी एक्स वन प्लस वाई और दूसरी साइड पे टर्म आ जाएगी minus y one plus x, ठीक है। दोनों टर्म्स आ गई। अब हमने सिंपली इनको डेरिवेट करना है। अब ये देखिए ज़रा, एक टर्म ये है और एक ये, एक ये टर्म है और एक ये टर्म, तो ये u into v product rule लगेगा अगेन। तो प्रोडक्ट रूल लगाएंगे तो आ जाएगा x as it is derivation of one plus y, ये स्क्वायर रूट की टर्म है तो मैं इसको भी पावर में लिख देती हूँ, plus one plus y as it is derivation of x. ये इन दोनों की डेरिवेशन है, एक्स एज इट इज, इस टर्म की डेरिवेशन, ये टर्म एज इट इज और इस टर्म की डेरिवेशन, ठीक है। नेक्स्ट में भी सेम इसी तरह होगा, minus y as it is derivation of one plus x की पावर वन बाई टू। इसको मैंने अपनी आसानी के लिए पहले पावर में कन्वर्ट कर लिया क्योंकि मुझे पता है स्क्वायर रूट की टर्म है तो पावर फॉर्मूला ही लगेगा। माइनस जो है वो हम क्वेश्चन से पहले ही बाहर निकाल देते हैं कॉमन, ये जो नेगेटिव साइन है ना, ताकि वो प्लस माइनस वाला रोला ही ना हो। वाई एज इट इज इस टर्म की डेरिवेशन प्लस ये टर्म एज इट इज और d y over d x आपके पास आ जाएगा, ठीक है। अब इनकी करते हैं डेरिवेशन। एक्स आपके पास एज इट इज़ है, इस पे लगेगा पावर फार्मूला, ठीक है। ये आ जाएगा पावर पहले, पावर में से एक माइनस और पावर छोड़ के इस टर्म की डेरिवेशन क्या हो जाएगी, वन की डेरिवेशन ज़ीरो और y की आ जाएगी d y over d x.
ये टर्म आ गई। इसके साथ आ जाएगा वन प्लस वाई और x की derivation with respect to x one है, वो वैसे ख़त्म हो जाएगी। अब लेते हैं इस पार्ट की derivation, minus y as it is, इस पे दोबारा सेम उसी तरह जैसे यहाँ पे हमने अप्लाई किया था पावर फार्मूला, पावर पहले, पावर में से एक माइनस, वन कांस्टेंट है, कांस्टेंट की डेरिवेशन ज़ीरो, एक्स की डेरिवेशन आपके पास क्या होगी वन, तो ये आ जाएगा d x over d x, ख़त्म हो जाएगा। साथ आ जाएगा जी plus one plus x d y over d x, ये टर्म आ गई। अब हम करते हैं जितनी भी एक्स्ट्रा ब्रैकेट्स हैं इनको ख़त्म करते हैं और सिंप्लीफाई करते हैं अब, ठीक है। एक्स को इनसाइड मल्टीप्लाई कर लें तो ये वन बाई टू है, माइनस वन आपके पास आ जाएगा x by two one plus y की power one by two d y over d x plus square root one plus y is equals to minus को इनसाइड मल्टीप्लाई कर लें, minus y by two one plus x की power minus one by two plus one plus x d y over d x. अब हमारे पास डेरिवेशन हो गई है। अब हमने क्या करना है, हमने सिर्फ इसको अब सिंप्लीफाई करना है, d y over d x की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। अगर आप देखें इस एक टर्म में d y over d x है और इस एक टर्म में है, ठीक है, इन दो टर्म्स में आपके पास d y over d x है, तो इनको सॉरी यहाँ पे नेगेटिव साइन आएगा क्योंकि माइनस इन साइड अप्लाई करेंगे तो यहाँ पे भी माइनस आएगा। इन दोनों टर्म्स को एक साइड पे कर लें, बाकी जिनके साथ d y over d x नहीं उनको एक साइड पे कर लें, ठीक हो गया। तो अगर मैं इस टर्म को उठा के इस साइड पे ले आऊँ तो हमारे पास बनता है x by two one plus y की power minus one by two d y over d x plus one plus x d y over d x, ठीक है। इस टर्म को दूसरी तरफ ले आए तो आपके पास minus y by two one plus x की power minus one by two minus square root one plus y हो जाएगा, ठीक हो गया। अब देखिए जी कौन सी टर्म्स हमारे पास जो हैं इसमें कॉमन है, d y over d x simply common है, उसको सिंपली कॉमन ले लें। ये माइनस वन बाई टू है तो ये डिनोमिनेटर में चला जाएगा, ये आपके पास आ गया d y over d x x by two square root one plus y plus one plus x is equals to, same इसी तरह मैं माइनस साइन कॉमन ले रही हूँ, बेशक ना भी लें कोई मसला नहीं, y by two square root one plus x plus one plus y.
ये हमारे पास टर्म है। अच्छा, अब हमने क्या करना है, d y over d x इस साइड पे रहने दें, बाकी की टर्म्स उठा के दूसरी साइड पे लें। आपका दिल करे तो इस स्टेप पे आप एलसीएम ले लें, अच्छी बात है, अगर ले लेंगे तो आसानी रहेगी, नहीं भी लेंगे तो चलेगा, कोई मसले की बात नहीं है खैर। अच्छा, तो अगर मैं एलसीएम लेके आपको दिखा दूं तो ये आ जाएगा two one plus y x plus square root one plus x one plus y. अब ये कैसे आया, डिनोमिनेटर सेम थे ना तो एक्स आ गया, इसका कोई डिनोमिनेटर नहीं था तो ये टर्म इसके साथ मल्टीप्लाई होगी। जब आपके पास वन प्लस वाई मल्टीप्लाई होगा तो ये भी एक स्क्वायर रूट में टर्म, एक स्क्वायर रूट में टर्म और ऐड हो जाएगी। अब डिवाइडेड बाय टू भी है तो वो टू यहाँ पे भी आ जाएगा। सेम इसी तरह का आप एलसीएम इस साइड पे भी लेंगे, ये आपके पास है two one plus x y plus two one plus x one plus y, ठीक है, कुछ इस तरह की टर्म बन जाएगी। तो अब हमारे पास हमारा रिक्वायर आंसर क्या आएगा ये मैं आपको बता देती हूँ कि अगर हम d y over d x calculate करेंगे तो हमारा रिक्वायर आंसर क्या आएगा। तो अगर हम इसको लिखें तो d y over d x इस साइड पे रहने देते हैं, बाकी टर्म दूसरी साइड पे ले जाते हैं। ये टर्म हम पहले इक्वालिटी की साइड वाली पहले लिख लेते हैं, माइनस बेशक इन साइड ले आए या बाहर रहने दें, कोई इससे फ़र्क नहीं पड़ता। Two square root one plus x one plus y, denominator में आ जाएगा two square root one plus x. अब ये टर्म यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रही है, उधर लेके जाएंगे तो रेसिप्रोकल हो जाएगा, ठीक है, तो ये आ जाएगा two square root one plus y x plus two square root one plus x one plus y. ये हमारा रिक्वायर आंसर है, ये term. I know it's little bit scary, लेकिन <laughs> ये हमारा रिक्वायर आंसर है। अब करते हैं हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट हमारे पास है question number 3। Question number 3 में हमने क्या करना है, कैलकुलेट करना है d y over d x following parametric function. दो हमारे पास पैरामीट्रिक फंक्शन दिए हुए हैं। पैरामीट्रिक फंक्शन के बारे में चैप्टर नंबर 1 में भी मैंने आपको बताया था, अगर आपने वो वीडियोस देखी हो तो आपको याद होगा कि उसमें हमने क्या बताया था मैंने आपको कि पैरामीट्रिक फंक्शन वो होते हैं, जैसे ये फ़र्ज़ करें आपके पास एक ये है ना फंक्शन और एक वाई का फंक्शन है, दो अलग अलग फंक्शन है, इनका आपस में कोई लिंक नहीं है।
लेकिन ये थर्ड वेरिएबल के थ्रू अटैच है, मतलब y t के साथ है और x t के साथ है और t दोनों में कॉमन है, ठीक है। तो ऐसे फंक्शंस हमारे पास पैरामीट्रिक फंक्शंस होते हैं और t हमारे पास पैरामीट्रिक वेरिएबल होगा क्योंकि यही इन दोनों को अटैच कर रहा है। अब d y over d x calculate करना है तो हमें नज़र आ रहा है कि x बिल्कुल अलग है, y बिल्कुल अलग है, इनका आपस में कोई ताल्लुक नहीं है। तो सबसे पहला स्टेप हम ये करेंगे, दोनों को अलग अलग डेरिवेट करेंगे, फिर इनको कंबाइन करेंगे चेन रूल से। चेन रूल जो है आप इसी वीडियो में क्वेश्चन नंबर वन में भी समझ चुके हैं। तो पहले हमने इसकी डेरिवेशन लेनी है फर्स्ट पार्ट की, तो मैं यहाँ से डायरेक्ट लिख लेती हूँ differentiate with respect to t. Differentiate करेंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा d x over d t which is equals to, quotient rule आपके पास अप्लाई हो रहा है, you over we है, तो क्वोशंट रूल का मैंने आपको पहले ही बताया था, प्रीवियस एक्सरसाइज में भी हमने इस चीज़ को पढ़ा है, नहीं तो मैं आपको दोबारा बता देती हूँ कि आपने क्या करना होता है, डिनोमिनेटर की जो भी टर्म है उसका आपने स्क्वायर ले लेना, वही टर्म एज इट इज़ ऊपर जाएगी आपके पास, ठीक हो गया। अब आपने डेरिवेशन किसकी लेनी है, आपके पास इस टर्म की आपने डेरिवेशन लेनी है, a one plus oh sorry one minus t square, इसकी डेरिवेशन लेनी है, माइनस फॉर्मूले का माइनस है। अब जिसको आपने रेड कलर से लिखा है, जिसकी आपने डेरिवेशन लेनी है, यही टर्म आपने एज इट इज़ लिखनी है। और अब आपने डेरिवेशन लेनी है डिनोमिनेटर की, ये आपके पास आ गया, ठीक है। अब हम सिंपल डेरिवेशन लेते हैं इसकी, ये आपके पास क्या आ जाएगा, वन प्लस टी स्क्वायर। इस टर्म की डेरिवेशन मैं आपको अकेले में पहले यहाँ पे साइड पे समझा देती हूँ और फिर इसको यहाँ पे हम पुट कर लेते हैं। डी ओवर डी एक्स है तो आ जाएगा a one minus t square, ठीक है। तो ए कांस्टेंट है, वेरिएबल के साथ जब भी आएगा इसकी तो डेरिवेशन नहीं होगी, तो ए बाहर आ गया। अब डेरिवेशन आपके पास क्या आएगी, वन माइनस टी स्क्वायर, ठीक है। वन की डेरिवेशन ज़ीरो, टी स्क्वायर की डेरिवेशन माइनस टू टी, ठीक है। तो ये आपके पास आ जाएगा माइनस टू टी, तो ये आ जाएगा माइनस टू ए टी, ये आपके पास डेरिवेशन आ गई इस टर्म की। तो उसको मैं डायरेक्ट यहाँ पे पुट कर रही हूँ, माइनस टू ए टी, ये आपके पास आ जाएगा a one minus t square, one plus t square, sorry हाँ बिल्कुल ठीक है, वन प्लस टी स्क्वायर की डेरिवेशन सेम ऐसे ही होगी जैसे हमारे पास ये भी हुई है। तो ये आ जाएगा वन की डेरिवेशन ज़ीरो, टी स्क्वायर की आपके पास आ जाएगी टू टी, और डिनोमिनेटर में आ जाएगा वन प्लस टी स्क्वायर का होल स्क्वायर। ठीक हो गया। अब अगर आप देखें न्यूमरेटर में आपके पास कौन सी टर्म कॉमन है, टू ए टी इसमें भी कॉमन है, ए और टू टी इसमें भी कॉमन है, इसको हम कॉमन ले लेंगे। कॉमन लेंगे तो हमारे पास ये आ जाएगा two a t, negative sign है तो इनके साइन चेंज हो जाएंगे, ये हमारे पास आ जाएगा minus one minus t square, ये नेगेटिव साइन है, इन टर्म्स के भी साइन चेंज हो जाएंगे क्योंकि ए और टू टी तो कॉमन चला गया, तो ये आ जाएगा minus one plus t square divided by one plus t square whole square. अब देखते हैं कौन सी टर्म कैंसिल होती है, टी स्क्वायर टी स्क्वायर से कैंसिल हो गया, हमारे पास क्या टर्म बची है, माइनस वन और माइनस वन क्या बनेगा, माइनस टू, इसको बाहर मल्टीप्लाई करेंगे तो minus four a t divided by one plus t square का होल स्क्वायर, ये आ गया d x over d t. एक हमारे पास ये आंसर आ गया। अब हम दूसरी टर्म, दूसरी टर्म हमारे पास कौन सी टर्म थी, ये वाली वाई वाली, y is equals to two b t over one plus t square. अब हम इसकी डेरिवेशन करेंगे, ठीक है, तो हम लिखेंगे as y is equals to two b t over one plus t square. अब इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो आपके पास आ जाएगा differentiate with respect to t, तो ये आ जाएगा d y over d t, denominator का square, denominator as it is, derivation हमारे पास आ जाएगी टू बी टी की plus two b t as it is, derivation of one plus t square. अच्छा जी, इसकी डेरिवेशन तो अभी हम प्रीवियस कर चुके हैं, हमें पता है। एक हमने डेरिवेशन करनी है इस टर्म की। टू और बी ये दोनों कांस्टेंट है क्योंकि वेरिएबल इनके साथ है, तो टू बी की डेरिवेशन नहीं होगी। टी की derivation with respect to t, oh this is t not x, ये टी ही है, ठीक है। टी की derivation with respect to t one होती है, तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा वन प्लस टी स्क्वायर, ये आ जाएगा two b minus two b t, तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा zero plus two t divided by one plus t square का स्क्वायर। ठीक हो गया। अब अगर इन दोनों टर्म्स में अगेन देखें क्या चीज़ कॉमन है, तो टू बी कॉमन है, टू बी कॉमन ले लेते हैं, इसमें से ये टू बी गया, इसमें से ये टू बी गया, ठीक है। तो इन साइड इसको बाकी जो टर्म्स हैं नेगेटिव साइन अप्लाई कर देंगे, तो ये हमारे पास बनेगा वन प्लस टी स्क्वायर, माइनस साइन यहाँ पे अप्लाई होगा और ये टी भी मल्टीप्लाई होगा, तो ये हमारे पास आ जाएगा minus two t square divided by one plus t square का स्क्वायर। ठीक है, तो अब ये हमारे पास क्या बन जाएगा, माइनस टू टी स्क्वायर और टी स्क्वायर, ये टर्म हमारे पास बन जाएगी d y over d t which is equals to two b one minus t square over one plus t square whole square. ये हमारे पास आ गया। अब हमारे पास दो आंसर हैं, एक ये देखें d y over d t है और एक हमारे पास d x over d t है। हमने इसके साथ चेन रूल क्रिएट करना है, अब वो देखते हैं कि वो कैसे करना है। तो हमारे पास कौन से दो टर्म आई थी, d x over d t, d y over d t. अब हमने क्या करना है, चेन रूल लगाना है। ठीक है, हम लिखेंगे बाय यूजिंग पैरामीट्रिक इक्वेशन। ये याद रखिएगा जब भी आपके पास आएंगी आपने अपना रिक्वायर्ड डेरिवेटिव बनाना है तो चेन रूल बना लगाना ही पड़ेगा। By using chain rule. Chain rule का मकसद सिर्फ ये होता है कि दो अलग अलग डेरिवेटिव्स को ज्वाइन करना। अब हमें चेन रूल के अकॉर्डिंग, चूंकि क्वेश्चन में उसने कहा d y over d x चाहिए, तो इन दो टर्म्स को ज़रा गौर से देखिएगा। इसमें डी वाई न्यूमरेटर में, हमें न्यूमरेटर में चाहिए, तो ये आ जाएगा d y over d t. अब हमें यहाँ पे दूसरी टर्म रखनी है, यहाँ हमें क्या चाहिए, डिनोमिनेटर में डी एक्स, यहाँ पे तो न्यूमरेटर में, तो हम क्या करेंगे, इसका रेसिप्रोकल ले लेंगे, तो ये बन जाएगा d t over d x. अब देखें ज़रा, अगर डी टी और डी टी कैंसिल हो जाएं तो d y over d x आपके पास टर्म बनती है। अब इनकी वैल्यूज़ पुट करते हैं हम दोनों की। ठीक है, d y over d t की वैल्यू आपके पास है two b one minus t square divided by one plus t square का होल स्क्वायर, और इस तरह d t over d x है उसका रेसिप्रोकल चाहिए हमें, तो ये आ जाएगा वन प्लस टी स्क्वायर का square divided by minus four a t. अब देखते हैं क्या क्या कैंसिल होता है। ये टर्म हमारे पास कैंसिल हो गई, ये फोर और टू आपस में कैंसिल हो गया। ठीक है, तो हमारे पास क्या टर्म बची, माइनस साइन है तो इसको वैसे ऊपर कर लेते हैं, तो वन माइनस टी स्क्वायर ये बचा और डिवाइडेड बाय ए टी, ये हमारे पास आ जाएगा d y over d x. ये हमारा रिक्वायर्ड आंसर आ गया। हाँ, एक चीज़ तो मैं भूल गई, टू को फोर से जब आप कैंसिल करेंगे तो टू भी आता है। अब ये हमारा आएगा रिक्वायर्ड आंसर।